A very good noon to each and every one of you. I am Richa Sharma and you are watching Parcham. आज है सेवेंथ ऑफ मे और आज के डेली सी हमको करने हैं discuss. So let's get started. And उससे पहले बिल्कुल आज की तिथि देखेंगे। वैशाख महीने का कृष्ण पक्ष चल रहा है, यानी चांद जो है वो धीरे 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 छोटा हो रहा है। आज है चतुर्दशी, यानी कि कल पड़ेगी अमावस्या। ऑल राइट, चलिए अब कल Question of the Day तो हो गया था मिस, क्योंकि मैंने ही सारे आंसर्स दे दिए थे, लेकिन सेशन के दौरान मैंने कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे थे, चलिए वो देख लेते हैं। एक मैंने आपसे पूछा था कि अब बस जो, अ, वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष की एक तिथि आने वाली है पूर्णिमा, राइट, उस पर कौन सा एक इंपॉर्टेंट इवेंट होता है, तो उस दिन बुद्ध पूर्णिमा मनाई जाती है। बुद्ध पूर्णिमा जिस समय, अ, जिस तिथि को माना जाता है बुद्ध का जन्म भी हुआ, उनको एनलाइटनमेंट यानी जो गा-, ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो भी उसी बुद्ध पूर्णिमा पे हुई, और जब उन्होंने देह त्यागी यानी कि ही passed away from the earth, तो भी वो बुद्ध पूर्णिमा को ही हुआ था। तो जब ये आएगी तब हम अच्छे से और पढ़ेंगे, ठीक है। Then world press freedom day कब ऑब्जर्व किया जाता है? थर्ड ऑफ अप्रैल को, और इस बार की थीम रही a press for the planet, journalism in the face of environmental crisis. और फिर मैंने आपसे पूछा था जूलॉजिकल नेम चीता का, सो बिल्कुल Acinonyx jubatus is the zoological name of cheetah. तो ये हो गई सारी कल की कहानी। अब बढ़ जाते हैं आज के न्यूज़ की तरफ। सेवेंथ ऑफ मे को हमें तीन इंपॉर्टेंट डे पढ़ने हैं, ठीक है, और उसके बाद अभी तक के इंपॉर्टेंट डेज रिवाइज भी कर लेंगे। सो, सबसे पहला जो हमें पढ़ना है that is raising day of B R O, border roads organisation. हम देखते हैं ना जो भी बॉर्डर एरियाज जो नॉर्थ में है, नॉर्थ ईस्ट में है, वहाँ बॉर्डर के आसपास अगर कोई भी काम चल रहा होता है, कोई टनल बन रही है, कोई रोड बन रही है, तो BRO का मेंशन आता है, बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन का। तो उसी का रेजिंग डे यानी स्थापना दिवस जो है वो सेवेंथ ऑफ मे को मनाया जाता है। ओके, एंड इस बार इसका सिक्सटी फिफ्थ रेजिंग डे है। सो चलिए लेट अस अंडरस्टैंड और लर्न समथिंग अबाउट BRO. सबसे पहले ये देखिएगा कि सिक्सटी फिफ्थ रेजिंग डे इस बार जो मनाया जा रहा है उसके दौरान प्रोजेक्ट स्वास्तिक, सिक्किम साइड में प्रोजेक्ट स्वास्तिक के तहत काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ ऑर्गेनाइज की जा रही हैं। देन BRO जो है बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन, वो सेवेंथ ऑफ मे को नाइनटीन सिक्सटी में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा कंसेप्चुलाइज और कंसीव किया गया था, यानी इसकी शुरुआत की गई थी, और ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आता है, बिकॉज बॉर्डर एरियाज आ जाते हैं नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के, तो डिफेंस का अंडर में होना बहुत ज़रूरी है ना, BRO का डिफेंस के अंडर में होना ज़रूरी है, बस ऐसे ध्यान रखिएगा। रोड नेटवर्क्स बनाता है बॉर्डर एरियाज में, नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट में। और नॉट जस्ट दिस, हमारे जो फ्रेंडली नेशंस है, जैसे मान लीजिए भूटान हो गया, तो वहाँ पर अगर कुछ काम करवाना होगा, अ, बॉर्डर एरिया के आसपास के इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, तो भी BRO मदद करता है। ओके, देन ऑर्गेनाइजेशन का मोटो क्या है? सो मोटो है श्रमे, श्रमेन सर्वम साध्यम, यानी कि सब कुछ हार्डवर्क से पॉसिबल है। So everything is achievable through hard work. कहाँ है हेडक्वार्टर BRO के? नई दिल्ली के अंदर है। और अभी डायरेक्टर जनरल की पोजीशन पे कौन है बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन की? Lieutenant general Raghu Srinivasan. Raghu, अ, रघु रोडीज का एक बहुत फेमस, अ, पर्सनालिटी हुआ करता था, अब पता नहीं है या नहीं है, I don't know, बहुत टाइम से मैंने देखा नहीं है। सो, रघु से आप ऐसे याद रख सकते हो, नहीं तो कैसे भी कर लीजिए, लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन। या बॉर्डर के आसपास इंडिया जाकर के निवास कर सके उसके लिए BRO काम करती है ना, तो श्रीनिवासन निवास से भी आप याद रख सकते हैं। All right, so after Border Roads Organization, moving over to second important day, and that is Asthma, World Asthma Day. <clears throat> अब ध्यान दीजिएगा, वर्ल्ड Asthma Day ऐसा नहीं है कि सेवेंथ ऑफ मे को ही आता है। फर्स्ट ट्यूसडे जो आएगा मई का, मई का फर्स्ट ट्यूसडे, तब वर्ल्ड Asthma Day ऑब्जर्व किया जाता है। और इस साल 2024 में फर्स्ट ट्यूसडे आज यानी सेवेंथ ऑफ मे को पड़ रहा है, that is why. सो ये डेट स्पेसिफिक नहीं है जी, इसीलिए बहुत क्रिटिकली तारीख के हिसाब से इंपॉर्टेंट नहीं है। एग्जामिनर को अगर पूछना भी होगा बिल्कुल मिनिमलिस्टिक परसेंटेज, तो वो ऐसे पूछेगा 2024 में वर्ल्ड Asthma Day कब आया था, तो आपको सेवन मई लिखना होगा, अदरवाइज पूछे जाने के चांसेस ऐसे डेज के कम होते हैं। और थीम इस बार की क्या है? आस्थमा एजुकेशन एम्पावर। जब आप आस्थमा से रिलेटेड एजुकेशन, दमा की बीमारी जो हम बोलते हैं ना, उससे रिलेटेड एजुकेशन देते हो तो लोग एम्पावर होते हैं। सो वर्ल्ड Asthma Day इस बार सेवन मई को पड़ा है, अदरवाइज ये फर्स्ट ट्यूसडे ऑफ मे को पड़ता है। और इसको कौन ऑर्गेनाइज करवाता है? Global initiative for asthma, G I N A. ये डब्ल्यू एच ओ के साथ, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के साथ कोलैबोरेट करके काम करती है ये संस्था। और इस बार की थीम है asthma education empowers. Got it? चलिए ये दो डेज हो गए, अब तीसरा डे देखते हैं। तीसरा डे है एथलेटिक्स से related. So world athletics day, world athletics day. तो अब आप ऐसे इन तीनों को एक साथ याद रख सकते हो। BRO ने बॉर्डर के पास एक रोड बनाई है और सेवन के शेप की रोड बनवा लीजिए उनसे, बनवा सकते हैं। हाँ, ये सेवन के शेप की उन्होंने रोड बना दी है। आप इस पे एथलेटिक्स कर रहे हो और इतने में आपको दमा यानी एस्थमा की प्रॉब्लम हो गई। तीनों डेज एक साथ याद हो जाएँगे। गुड। और मई के लिए क्या करें, तो मैं यानी खुद को इमेजिन कर लीजिए, हो जाएगा। So world athletics day seventh of May को आता है और इसको आई ए ए एफ यानी कि international amateur athletics federation organise करती है हर साल। बस इतना इसमें ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा इसकी डिटेल में जाके पूछे जाने के चांसेस बहुत कम है। 1996 से इस ईयर को ऑब्जर्व किया जा रहा है। देन ये जो आई ए ए एफ है जो इसको ऑर्गेनाइज करती है इस डे को, that was founded in 1912 in Stockholm, Sweden. लेकिन जो मेजर एक बॉडी है वर्ल्ड एथलेटिक्स, जो मेजर एथलेटिक इवेंट्स करवाती है, वो कहाँ हेडक्वार्टर्ड है? मोनाको। मोनाको कंट्री के बारे में कोई एक स्पेशलिटी पता है? कुछ स्पेशल है मोनाको के बारे में, बिस्किट की बात नहीं कर रही हूँ, कंट्री की बात कर रही हूँ। बताइए one special feature about Monaco. मैंने बहुत ओपन एंडेड छोड़ा है बिकॉज बहुत पॉपुलर फैक्ट है मोनाको के बारे में, इसलिए मैंने छोड़ दिया। चलिए अभी तक के इंपॉर्टेंट डेज रिवाइज कर लेते हैं। आज हम पहुंच चुके हैं सेवेंथ मई तक, है ना।
सो फर्स्ट मई को लेबर डे हमने किया था, सेक और फर्स्ट मई को ही हमने महाराष्ट्र डे और गुजरात डे भी ऑब्जर्व किया था। सेकेंड मई को हमने कहा था कि भाई जो लेबर है वो टूना फिश खा लेती है, या टूना फिश को लेप-, अगले ही दिन लेपर्ड ने भी खा लिया, तो ले-, लेबर भी टूना फिश खा रहे थे, अगले दिन लेपर्ड ने भी टूना फिश को खा लिया है। और ये इन्फॉर्मेशन प्रेस में आपने दे दी है कि भाई देखिए एक टूना फिश है, इंसान भी उसे खाता है, लेपर्ड भी उसे खाता है, हम में और लेपर्ड में कोई फ़र्क नहीं है। सो ये प्रेस फ्रीडम तीन में से आ सकता है, ठीक है। देन कोल माइनर्स डे और फायर फाइटर्स डे दोनों फोर्थ मई को आते थे, तो मैंने, मैंने जाके चार लोगों की जान बचाई, माइन से निकाल के मैं लाई थी बिकॉज वहाँ फायर लग गई थी, ऐसे कुछ याद किया था हमने। और सेवन्थ मई पे तीन इंपॉर्टेंट डे आते हैं, एक BRO डे हो गया, फिर हम एथलेटिक्स कर रहे थे तो वर्ल्ड एथलेटिक्स डे, और हमें आसमा के इशू आ गया सो Asthma Day. क्लियर हो गया, रिविजन हो गया। चलिए अब आगे बढ़े, उससे पहले हम लेते हैं थोड़ी सी जानकारी। नए बच्चों को मैं बता दूं कि आप जो भी कुछ पढ़ते हो डेली सीए में, उसकी पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दो प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल होती है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, Telegram and Parcham app. Okay, वहां से जाके आप ले सकते हो। और आज सेवेंथ ऑफ मे है, तो आज आपको अप्रैल की मंथली मैगजीन अवेलेबल करवा दी जाएगी। Parcham classes dot in website से जाके आप इसको एक्सेस कर सकते हो इंग्लिश में। हिंदी वाली जो है आपको दस तारीख तक मिलेगी। इसमें सारे महीने की न्यूज़ कैटेगरी वाइज बिल्कुल अपडेटेड विथ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन दी गई है, सभी एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहें अगर current affairs का तो parcham ऐप पे चेकआउट कर सकते हैं। Daily, weekly, monthly, six monthly, annual जो भी कुछ सेशंस आपके यूट्यूब पे होंगे सबके पीडीएफ आपको यहाँ मिल जाएंगे। सो डिस्काउंटेड भी है, कन्वीनियंट भी है। ज़्यादा जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर कॉल या व्हाट्सएप करेंगे। कोई इशू आ रहा है परचेज के बाद तो मेल करेंगे, नहीं तो parcham ऐप पे चैट करेंगे। आगे बढ़ते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि पहली बार जीएसटी एपेलेट ट्रिब्यूनल की एग्जिस्टेंस लाई गई है। जीएसटी का एपेलेट ट्रिब्यूनल क्रिएट किया गया है और उसके पहले प्रेसिडेंट अपॉइंट किए गए हैं जस्टिस रिटायर्ड संजय कुमार मिश्रा जी। अच्छे से याद कर लीजिएगा। और जो भी, अ, सिविल एग्जामिनेशन देने वाले हैं, सीडीएस एग्जामिनेशन देने वाले हैं, ऐसे बच्चे जिनको डिटेल में चीज़ें जाकर के पढ़नी होती हैं, तो अच्छे से जो ट्रिब्यूनल का कॉन्सेप्ट होता है ना, व्हाट आर Tribunals, कैसे बनते हैं, क्या इनके फंक्शंस होते हैं, कैसे ये नॉर्मल, अ, जो हमारे कोर्ट्स होते हैं उनसे डिफरेंट होते हैं, अच्छे से ट्रिब्यूनल पे पकड़ कर लीजिएगा। इस बार सिविल्स में ट्रिब्यूनल के आने के चांसेस हो सकते हैं, हो सकते हैं, राइट, बिकॉज एक नया एपेलेट ट्रिब्यूनल क्रिएट किया गया है। सो न्यूज़ पढ़ते हैं बाकी सारे बच्चों, आ जाओ चलो। So justice retired Sanjay Kumar Mishra, Sanjay Kumar Mishra याद रखिएगा, संजय, संजय दत्त से याद कर सकते हो चाहो तो, Sanjay Dutt GST appellate tribunal के, अ, प्रेसिडेंट हेड यानी कि प्रेसिडेंट नियुक्त किए गए हैं। और ये शपथ इनको किसने दिलवाई है? निर्मला सीतारमन जी ने दिलवाई है। ठीक है, so Sanjay Kumar Mishra takes oath as first president of GST appellate tribunal. ये फॉर्मर चीफ जस्टिस रह चुके हैं झारखंड हाई कोर्ट के और पहले प्रेसिडेंट बने हैं जीएस टैट यानी गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, जिसे हम जीएसटी बोलते हैं, एपेलेट ट्रिब्यूनल के। और इसका मेन जो ऑफिस होने वाला है वो कहाँ होगा? <coughs> न्यू दिल्ली के अंदर होगा। ठीक है, ओथ किसने दिलवाई है? निर्मला सीतारमन जी ने दिलवाई है मिश्रा जी को। ओके, यहाँ तक की बात समझ में आ गई ना। G S TAT appellate authority होगी कौन से एक्ट के अंदर में बनाई गई है? Goods and services tax act 2017 के अंदर में। मेन काम क्या होगा? जैसे हमने ग्रीन एपेलेट ट्रिब्यूनल की बात की थी, if you remember at all, right, securities appellate tribunal की बात की थी थोड़े दिनों पहले, तो इसी तरह से जीएसटी अपीलेट ट्रिब्यूनल क्या करेगा? जीएसटी से रिलेटेड जो भी डिस्प्यूट्स होंगे उनको रिजॉल्व करने की कोशिश करेगा, ताकि हर एक चीज़ के लिए कोर्ट में जाने की जरूरत नहीं हो, पहले ही कई मुद्दे रिजॉल्व किए जा सके। ओके, तो कोर्ट्स के ऊपर का बर्डन भी रिड्यूस होगा। जितना जितना सभी बच्चों को पता होना चाहिए उतना ट्रिब्यूनल का स्टैटिक पोर्शन मैंने यहाँ इंक्लूड कर दिया है। सिविल सर्विसेज वाले बच्चे यस और डिटेल में जाइएगा। सो Tribunals क्या होते हैं? ये क्वासी जुडिशियल इंस्टीट्यूशन होते हैं। क्वासी जुडिशियल का मतलब क्या होता है? एक तरह से आधे से जुडिशियल इंस्टीट्यूशन है, मतलब नॉन जुडिशियल बॉडी है लेकिन at the same time law को इंटरप्रेट कर सकती है। मतलब ये जुडिशियल बॉडी नहीं है, कोर्ट्स नहीं है, लेकिन एट द सेम टाइम ये लॉ के हिसाब से फैसले कर सकते हैं, दो पार्टी को सुन सकते हैं, इनके जो फैसले होंगे वो बाइंडिंग होंगे, राइट। तो लॉ को इंटरप्रेट कर सकते हैं, लॉ को का इम्प्लीमेंटेशन ये इंश्योर कर सकते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम ये कोर्ट्स नहीं है, जुडिशियल बॉडीज नहीं होती हैं। और ये रिजॉल्व करते हैं अलग अलग तरह के डिस्प्यूट अलग अलग एरियाज के लिए बनाए जाते हैं Tribunals, जो जैसे कि एडमिनिस्ट्रेशन, टैक्सेशन, एनवायरनमेंट, सिक्योरिटीज, अब जीएसटी वाला हमने बना रखा है, है ना। और जो भी मेंबर्स होते हैं Tribunals के अंदर, एक खास बात क्या होती है, वो स्पेशलाइज्ड एक्सपर्टीज रखते हैं उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर जिसके लिए वो ट्रिब्यूनल बनाया जा रहा है। जैसे ग्रीन ट्रिब्यूनल अगर बनाया जा रहा है तो उसमें जो मेंबर्स होंगे वो एनवायरनमेंट से रिलेटेड एक्सपर्टीज रखने रखने वाले मेंबर्स होंगे। अच्छा, ओरिजिनली जो कॉन्स्टिट्यूशन हमारा लिखा गया उसके अंदर ट्रिब्यूनल की कोई मेंशन नहीं थी, लेकिन फिर एक अमेंडमेंट लाया जाता है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट ऑफ 1976। अमेंडमेंट अच्छे से पकड़िएगा, इंपॉर्टेंट है इस बार के एग्जामिनेशंस के लिए। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट ऑफ 1976 के तहत जो टर्म है ट्रिब्यूनल वो ऐड की जाती है पार्ट 14A कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, और इसमें दो ही आर्टिकल हैं, ओनली टू आर्टिकल इस पार्ट के अंदर, आर्टिकल 323A एंड 323B, जो कि डील करते हैं ट्रिब्यूनल से। 323A डील करता है एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल से और दूसरा tribunals of other matters. So ये कुछ मैंने आपको क्रक्स बता दिया about the tribunals. I hope clear हो गया होगा, ठीक है। चलिए, ऑलराइट, सो, अब देखिए हम ग्लोबल लेवल पे तो बहुत अपना एक स्ट्रॉन्ग होल्ड और एक स्ट्रॉन्ग छाप छोड़ते जा रहे हैं, लेकिन हमारे आस पड़ोस के देशों से रिश्ते थोड़े खिंचते से जा रहे हैं। और उसका एक और एग्जाम्पल है नेपाल का ये एक स्टेप जो नेपाल ने रिसेंटली लिया है। उन्होंने अपना हंड्रेड रुपी का करेंसी नोट इशू किया और इस बार उन्होंने जो ये डिज़ाइन किया है उसमें इंडिया के कुछ हिस्से जो डिस्प्यूटेड माने जाते हैं इंडिया और नेपाल के बीच में, हालांकि इंडिया उनको अपने ही मैप में ऑफकोर्स काउंट करता है, नेपाल भी अपने मैप में करता है, और उन्होंने उन डिस्प्यूटेड एरियाज को इस बार अपने हंड्रेड रुपी के करेंसी नोट पे डिस्प्ले किया है। किसने? नेपाल ने। तो नेपाल ने ट्वेंटी ट्वेंटी में, if I am not wrong, right, twenty twenty में नेपाल ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में भी एक बदलाव किया था जिसके तहत तीन हिस्से हैं नेपाल और इंडिया के बॉर्डर वाले जो नेपाल ने अपने, अ, अंडर में शो किए थे। अब उसी में एक स्टेप आगे जाते हुए उन्होंने अपनी करेंसी नोट पे उन, अ, डिस्प्यूटेड एरियाज को शो किया है। लेकिन हमारी एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री का कहना है कि इस तरह के स्टेप से ये साबित नहीं हो जाता कि ये हिस्से उनके हैं, जो जोग्राफिकली जिनकी बाउंड्री में आता है वो उन्हीं की बाउंड्री में है। हैविंग सेड दिस, हमें ये मुद्दा तो समझना पड़ेगा कि क्यों नेपाल उन एरियाज को अपने अंडर में काउंट करता है, ऐसा क्या है भाई? नेपाल और इंडिया की तो पीसफुल रिलेशन थे, ये मुद्दा कहाँ से क्रॉप अप हो गया एकदम से? Let us understand. So Nepal ने हंड्रेड रुपी का करेंसी नोट इशू किया है featuring Indian territories, right? Indian territories कौन कौन सी? लिपुलेख, लिपुलेख, लिम्पियाधुरा एंड काला पानी। सो ये तीन टेरिटरीज हैं जो इंडिया की हैं जिनको नेपाल ने अपना क्लेम किया हुआ है, बोलता है कि हमारे अंडर में आता है। जब पीएम, अ, की विजिट उन एरियाज में हुई थी थोड़े टाइम पहले, तो भी नेपाल ने आपत्ति जताई थी कि हमारी टेरिटरी में आप क्यों विजिट्स कर रहे हो। और फिर, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में इन्होंने जून अठारह 2022 में एक पूरा प्रोसेस कंप्लीट किया जिससे जो पॉलिटिकल मैप है नेपाल का उसको अपडेट किया, ओके। और ये जो तीनों एरियाज हैं इनको अपने पॉलिटिकल मैप में शो किया बाय अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन। तो भी इंडिया ने बहुत स्ट्रांगली आपत्ति जताई थी that no, आप यूनिलेटरल डिसीजन ले रहे हो, आप अपनी मर्जी से किसी भी एरिया को अपने अंडर में घोषित कर रहे हो। तो दोनों देशों ने इस रीजन को, इन तीनों एरियाज को अपने ऑफिशियल मैप का हिस्सा बता रखा है, हालांकि ये इंडिया ऑफ कोर्स अपने एडमिनिस्ट्रेशन में मानता है। अब देखिएगा आज की तारीख की अगर हम बात करें तो नेपाल बॉर्डर शेयर करता है पांच इंडियन स्टेट से। सिक्किम, अब मैंने इंडिया का मैप आज नहीं लगाया, कहीं से देखिएगा, है ना। सो सिक्किम, वेस्ट बंगाल ये इधर आ जाते हैं, इधर बिहार और यूपी आ जाएगा, उधर उत्तराखंड आ जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा बहुत आपको आइडिया पड़ता होगा, ये इधर वाला एरिया नेपाल है ना, तो सिक्किम और वेस्ट बंगाल इधर आता है, बिहार और यूपी यहाँ आ जाता है, और ये उत्तराखंड वाला हिस्सा इस तरफ पड़ जाता है। ये पांच स्टेट्स हैं जिनके साथ ये बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में। अब देखिए, ये समझने के लिए कि तीनों एरियाज नेपाल अपने अंडर में क्यों डालता है, हमें थोड़ा सा पीछे जाकर के कहानी समझनी पड़ेगी। एक वॉर छिड़ा था, एंग्लो नेपाल वॉर, ब्रिटिशर्स और नेपाल के बीच में 1814 से 1816 के बीच में। उस वॉर की समाप्ति के लिए एक ट्रीटी साइन की गई थी, ठीक है। नेपाल का पहले जो एरिया था ना, जो उसके अंडर में था, वो काफ़ी ज़्यादा था। सिक्किम का हिस्सा उसके अंडर में आता था, दार्जिलिंग आता था, नैनीताल आता था, कुमाऊं रीजन आता था, राइट, जो मिथिला प्रदेश हम बोलते हैं, मैथिली बोलने वाला रीजन उसके अंडर में आता था। तो जब ये एंग्लो नेपाल वॉर छिड़ी तो ब्रिटिशर्स ने उनके साथ संधि की कि आपको ये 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 एरियाज छोड़ने पड़ेंगे, आपका एरिया कम हो जाएगा, ये सब ब्रिटिश इंडिया के अंडर में आ जाएगा। ओके, उस संधि के हिसाब से ब्रिटिश इंडिया ने उनकी एक बाउंड्री तय की थी। उस बाउंड्री को लेकर के डिस्प्यूट है, बिकॉज नेपाल उस बाउंड्री को अलग तरह से कंसीव या परसीव करता है और इंडिया उसको अलग तरह से परसीव करता है। ठीक है, मोटा समझ में आ गया? अब ढंग से देखो। सो नेपाल सुगौली ट्रीटी जो हुई 1816 में, उसके बेसिस पे ये एरियाज क्लेम करता है। कौन सी ट्रीटी है? ट्रीटी का नाम याद रखिएगा, सुगौली ट्रीटी 1816। कौन से दो पार्टीज के बीच में हुई है? नेपाल और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया, जो था ना ईस्ट इंडिया के अंदर ब्रिटिशर्स वाला जो समय था उनके बीच में। सो, इस ट्रीटी से एंग्लो नेपाल वॉर का खात्मा होता है। एंग्लो वर्ड मतलब ब्रिटिश लोग, ठीक है। ये जो ट्रीटी थी इससे कहा गया कि जितनी भी टेरिटरीज ईस्ट ऑफ काली या महाकाली रिवर है वो नेपाल के पास आएंगी। आप थोड़ा मैप देख लो फटाफट से, आओ इधर। <clears throat> ये बिल्कुल जूम्ड एरिया में दिखा रही हूँ। देखो ये इंडिया है, ये उत्तराखंड वाला हिस्सा है, यहाँ से ये इधर नीचे नेपाल चला जाएगा, ओके, और ये इधर चाइना आ गया। ये देखो, ये जो हिस्सा आपको लाइन लाइन वाला दिख रहा है ये डिस्प्यूटेड एरिया है एज पर नेपाल। हमारा तो टेरिटरी में ही आता है, लेकिन ये हमारे लिए जियोपॉलिटिकली बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है बिकॉज तीनों देशों का जंक्शन है ये। अगर ये हिस्सा नेपाल को दे दिया जाए या मान लीजिए वो अपने अंदर क्लेम कर रहा है, तो ये चाइना तो बहुत ईजिली कुछ ना कुछ हरकत यहाँ कर सकता है। सो, ब्रिटिशर्स ने क्या बोला इस संधि के हिसाब से, इन्होंने बोला कि जो भी एरिया, जो भी एरिया ये जो महाकाली रिवर या काली रिवर के कहाँ आता है, ये अगर आप देखोगे ये इंडिया, तो ये ईस्ट साइड में जो आता है वो नेपाल की टेरिटरी होगी, वो नेपाल की टेरिटरी होगी। ये हम इंडिया मानता है कि ये जो महाकाली रिवर है यहाँ से आ रही है, ठीक है, तो यहाँ से नेपाल शुरू होना चाहिए। लेकिन नेपाल क्या मानता है? नेपाल बोलता है भाई ये जो काली रिवर है ना इसकी शुरुआत यहाँ से होती है, लिम्पियाधुरा पास से होती है, तो यहाँ से होते होते आती है काली रिवर तो, ठीक है, तो ये, ये, ये वाले एरिया ये पूरा वेस्ट हो गया, तो हम नेपाल तो यहाँ से चालू होते हैं। समझ में आया डिस्प्यूट का रीजन? ये काली रिवर की बाउंड्री क्लियर नहीं है, इसकी वजह से डिस्प्यूट अराइज होता है। Got it? तो अब देखो, आ जाओ वापस, मोटा मुद्दा मैंने बिल्कुल आपको क्लियर समझा दिया है। Now we need to go into the nitty-gritties of things. So all territories to the east of Kali belong to Nepal. Kali river western border हो जाएगी, ठीक है, अगर ये नेपाल है तो यहाँ पे काली रिवर आ जाएगी, और ईस्टर्न बॉर्डर नेपाल का कैसे डिमार्केट होगा? मेची रिवर से, मेची रिवर से। तो काली रिवर और मेची रिवर के बीच का जो हिस्सा है बस उसको आप नेपाल घोषित करोगे। ये ब्रिटिशर्स ने इस संधि के अंदर बोला था और 15 दिन का समय देकर के उनसे हस्ताक्षर ले लिए थे, ठीक है। तो ये नेपाल की बाउंड्रीज डिफाइन हो गई थी। इससे पहले like I told you, Nepal का जो साम्राज्य था कहाँ कहाँ फैला हुआ था? सिक्किम पूरा, दार्जिलिंग, नैनीताल, कुमाऊं, गढ़वाल, ये पूरे एरियाज के अंदर था। ये जो संग्रौली की ट्रीटी हुई ये साइन हुई है मार्च फोर्थ 1816 को। किसके बीच में? ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से कौन थे? Lieutenant colonel Paris Bradshaw.
पेरिस ब्रैडशॉ, और नेपाल की तरफ से गुरु गजराज मिश्रा। सो गुरु गजराज मिश्रा और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में ये संधि साइन होती है। नेपाल महाकाली रिवर को ओरिजिन कहाँ मानता है? लिम्पियाधुरा पास के पास, यानी लिपुलेख पास के पास आ, से निकलती हुई मानता है। और इंडिया क्या मानता है कि ये एक स्मॉलर स्ट्रीम है जो कि साउथ ऑफ काला पानी से निकलती है। ये काला पानी है, इसके साउथ से, यहाँ से स्टार्ट होती है जी ये। ओके, तो नेपाल तो इतना इतना ही हुआ, ऊपर कहाँ आ गए आप? ये दोनों देशों के बीच का डिस्प्यूट है और ये ट्राई जंक्शन है, इसलिए कोई भी देश इसको, मतलब इंडिया तो पर्टिकुलरली छोड़ना नहीं चाहता। अगर हम करंट लीडरशिप की बात करें नेपाल की, तो करंट प्राइम मिनिस्टर कौन है? Pushpa Kamal Prachanda. Okay, Prachanda, and president है रामचंद्र पौडेल। मुद्दा समझ में आ गया? समझना जरूरी था। तो ये ट्रीटी <coughs> याद रखिएगा, किन देशों के बीच में हुई याद रखिएगा, मुद्दा क्या है, कौन से तीन टेरिटरीज हैं। ओके, चलो नेक्स्ट न्यूज की तरफ मूव करेंगे। ICC market cap tops rupees eight ICICI. ICICI bank जो है ना, ICICI का मार्केट कैप जो है उसने टॉप कर लिया है एट ट्रिलियन मार्क को, and it has become the second bank after HDFC to achieve so. Eight trillion की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन होती है या वैल्यू होती है वो अचीव कर ली है ICICI Bank ने, और टॉप फाइव इंडियन कंपनीज में अब इसकी जगह आ गई है। और बैंक्स की अगर हम बात करें तो एचडीएफसी के बाद एट ट्रिलियन का ये मार्क क्रॉस करने वाला ICICI सेकेंड Bank बन गया है। ठीक है, so market capitalisation eight trillion mark को सरपास कर गया है ICICI Bank का। टॉप फाइव कंपनीज में ये मार्केट वैल्यू से शामिल है। देखिए रिलायंस इंडस्ट्री नंबर वन पे, टीसीएस नंबर टू पे, एचडीएफसी Bank नंबर थ्री पे, फोर्थ पे आ गया है ICICI और फिफ्थ पे है इन्फोसिस। ठीक है, तो टॉप फाइव के अंदर इसने अपनी जगह बना ली है and it has become the second bank to cross this milestone. बस इतनी सी न्यूज आपको ध्यान रखनी है। चलेंगे आगे। नेक्स्ट न्यूज आ रही है मणिपुर से। मणिपुर की जो गवर्नर हैं अनसुईया उइके जी, उन्होंने इनॉग्रेट किया है स्कूल School On Wheels. ऐसी एक वैन है जो कि School On Wheels, इसी में लाइब्रेरी होगी, इसी में पढ़ाया जाएगा, तो अलग अलग जगह जाएगी जहाँ पे अंडर प्रिविलेज बच्चे हैं वहाँ पे शिक्षा पहुँचाने का काम करेगी। और ये कहाँ से इनॉग्रेट की गई? इम्फॉल से इनॉग्रेट की गई, जो कि कैपिटल है मणिपुर की। So Manipur governor Anusuiya Uikey inaugurate school on wheels, और ये इम्प्लीमेंटेशन जो है School On Wheels का, ये इनिशिएटिव कौन करेगा? विद्या भारती शिक्षा विकास समिति मणिपुर करेगा। इसमें library, computer, sports items, teachers, relief camps वगैरह में जाएंगे, अंडर प्रिविलेज लोगों के पास जाएंगे और उनको एजुकेशन और ओवरऑल डेवलपमेंट के टुवर्ड्स जोड़ेंगे।
देन बजाज ऑटो ने लॉन्च की है वर्ल्ड, नहीं अभी लॉन्च नहीं की है, टू लॉन्च करने जा रहा है। Bajaj Auto to launch world's first CNG bike next quarter, Rajiv Bajaj ji का ऐसा कहना है। तो अभी जो चेयरमैन है बजाज ऑटो, अ, लिमिटेड के, उनके जो चेयरमैन है राजीव बजाज, उनका कहना है कि नेक्स्ट क्वार्टर में यानी अगले तिमाही के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी सीएनजी से ऑपरेट होने वाली मोटर बाइक, और ये दुनिया की पहली होगी जो कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस से चल रही होगी, ऐसी मोटर बाइक हम निकालने वाले हैं। तो इस मोटर बाइक का नाम और कौन सी कंपनी है दोनों ध्यान रखिएगा। बजाज ऑटो, बजाज ऑटो लॉन्च करेगा दुनिया की पहली सीएनजी पावर्ड बाइक। जब हो जाएगी तब पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा हैं, लेकिन थोड़ा ध्यान में हम रखेंगे। इसका नाम ब्रूजर 125 सीएनजी रखा जाना अभी तक तय हुआ है, फाइनल नेम क्या आता है देखेंगे। सो ब्रूजर 125 सीएनजी 20,000 सीएनजी मोटर बाइक्स कंपनी इनिशियली लॉन्च करेगी और अभी तक दुनिया में सीएनजी मोटर बाइक्स हैं ही नहीं, राइट। सो, uh, मैनेजिंग डायरेक्टर अभी राजीव बजाज हैं, फाउंडर बजाज ग्रुप के जमनालाल बजाज, 1945 में एग्जिस्टेंस में आई और पुणे महाराष्ट्र में हेडक्वार्टर्ड है ये कंपनी। ठीक है जी, चलिए अब ये कौन है, इनको कौन नहीं जानता, हाँ करीना कपूर खान। सो करीना कपूर खान जी को अनाउंस कर दिया गया है as UNICEF India's national ambassador. UNICEF India यानी UNICEF जो इंडिया में ऑपरेट कर रही है, UNICEF इंडिया की नेशनल एम्बेसडर जो UNICEF के प्रोजेक्ट्स पे बच्चों के साथ में काम करेंगी, उनके लिए एक स्पोक पर्सन बनेंगी, उनके मुद्दे सामने लाएंगी, तो ये जो, अ, नेशनल एम्बेसडर का रोल होता है इसमें करीना कपूर खान को अपॉइंट किया गया है। बस इतनी सी वन लाइनर न्यूज़ है। अब UNICEF के बारे में थोड़ा हम स्टैटिक देख लेते हैं। UNICEF की शुरुआत 1946 में होती है। उस समय इसका नाम UNICEF नहीं था, उस समय इसका नाम था international children's emergency fund, ICEF by UN relief rehabilitation administration. और ये क्यों किया गया था? वर्ल्ड वॉर टू के बाद जो बच्चे सफ़र कर रहे थे पर्टिकुलरली, उनको, अ, रिलीफ और उनको फर्दर डेवलपमेंट से जोड़ने के लिए इसको शुरू किया गया था। UNICEF एक परमानेंट पार्ट है यूनाइटेड नेशंस का, 1953 में जुड़ गया था यूनाइटेड नेशन से, और अब हम इसको यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड बोलते हैं, लेकिन एक्रोनिम हम अभी भी वही यूज करते हैं, UNICEF। ओके, तो United Nation children education fund भी हुआ था बीच में, अब जाकर के इसका जो पूरा नाम है यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड है, राइट। यूएन UNICEF को नोबेल प्राइज मिल चुका है, नोबेल प्राइज फॉर पीस, कौन से साल में? 1965 में। ओके, और हेडक्वार्टर्ड कहाँ है? न्यूयॉर्क सिटी, जहां पे, जहां पे यूनाइटेड नेशंस भी हेडक्वार्टर्ड है। अब एक डिमाइस, इनको पहचानते हैं?
टाइटैनिक के अंदर वो जो, जो पूरी शिप थी टाइटैनिक, उसमें जो मेन कैप्टन थे उनके रोल में थे। और रिसेंटली वाले जो बच्चे हैं वो लॉर्ड ऑफ द रिंग से शायद इनको आइडेंटिफाई करते हैं। लॉर्ड ऑफ द रिंग में बहुत पॉपुलर कैरेक्टर इन्होंने प्ले किया था। Now he is no more. So actor Bernard Hill, what is his name? Bernard Hill. He is known for playing King Theoden in Lord of Rings. Now he is no more. तो इनके दो ही मेन कैरेक्टर्स जिनके लिए ज़्यादातर जाने जाते हैं, एक तो हो गया लॉर्ड ऑफ द रिंग्स में किंग थियोडिन एंड, uh, दूसरा ऑफकोर्स जो टाइटैनिक है उसके अंदर कैप्टन एडवर्ड स्मिथ की भूमिका इन्होंने निभाई थी और टाइटैनिक को ऑस्कर्स मिला था 1997 के अंदर, राइट। बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। ऑलराइट, कोविड है कि अपने वेरिएंट्स लाने बंद ही नहीं कर रहा है। एक और वेरिएंट यूएस के अंदर स्प्रेड होता हुआ देखा जा रहा है, FLiRT. अब बताओ, ये कोविड नाइन्टीन के कीटाणु भी FLiRT कर रहे हैं। FLiRT is the name. FLiRT family of COVID nineteen variants spread in US. So United Nation में कोविड नाइन्टीन का एक वेरिएंट है जिसका नाम FLiRT रखा गया है, वो फैल रहा है। और ये जो वेरिएंट है ये ओमिक्रॉन जे एन वन लीनिएज का ही है, यानी जिससे ओमिक्रॉन जिस लाइन से आ रहा था ना, उसी तरीके का ये भी FLiRT वायरस भी आगे बढ़ रहा है। और इसके अंदर के पी टू और के पी वन पॉइंट वन वेरिएंट्स हैं जो कि रैपिडली यूनाइटेड स्टेट्स में बढ़ रहे हैं। हॉस्पिटलाइजेशन के केसेस बहुत सिवियर नहीं हैं, लेकिन नई नई तरह की म्यूटेशंस देखने को मिल रहे हैं, उसकी वजह से ये इनकी कंटेजियसनेस यानी एक इंसान से दूसरे में फैलने के चांसेस में बहुत देखे जा रहे हैं। सिम्टम्स ऑलमोस्ट सिमिलर हैं जो ओमिक्रॉन के अंदर थे, बहुत ज़्यादा डेडली नहीं है, अभी तक इसको पाया गया है डेडली नहीं है, लेकिन ये एक वेरिएंट है। तो कभी पूछ लिया जाए FLiRT कौन से वायरस का एक वेरिएंट है, तो भैया कोविड नाइन्टीन का ही है, ठीक है। चलिए, सुनीता विलियम्स जो कि इंडियन ओरिजिन की हैं, इनके फादर जो थे वो इंडियन थे, मदर फॉरेनर थी, और ये खुद यूएस की निवासी हैं लेकिन इंडियन रूट्स रखती हैं। सो सुनीता विलियम्स तीसरी बार स्पेस में जाने के लिए रेडी हैं एंड I think आज इनका जो स्पेसक्राफ्ट है वो उड़ेगा। Indian American astronaut Sunita Williams set for third space flight. ये पहली वुमेन एस्ट्रोनॉट थी जिन्होंने सबसे ज़्यादा लंबे समय तक स्पेस वॉक किया था। उस रिकॉर्ड को हालांकि बाद में तोड़ दिया गया, लेकिन इन्होंने सबसे पहला रिकॉर्ड वुमेन स्पेस वॉक सबसे ज़्यादा टाइम के लिए बनाया था। इन्होंने ही सबसे ज़्यादा दिनों तक स्पेस में रुकने का रिकॉर्ड भी बनाया था, उसको भी बाद में तोड़ दिया गया, लेकिन बनाया था। <coughs> सो सुनीता विलियम पायलट के तौर पे बोइंग कंपनी का स्टारलाइनर स्पेसक्राफ्ट है, ठीक है, उसमें इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक अपनी उड़ान पूरी करेंगे जो कि लोअर अर्थ ऑर्बिट में है, और इनके साथ में बुच विलमोर भी रहेंगी। सो ये दो व्यक्ति जाएंगे, बुच विलमोर रहेंगे। सो ये दो व्यक्ति इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक जाएंगे और ये कहाँ से उड़ान भरेगा इनका विमान जो है केप कैनवेरल फ्लोरिडा यूएस से भरेगा। तो मेन इन्फॉर्मेशन यही है कि सुनीता विलियम की तीसरी स्पेस यात्रा होगी, ठीक है। अब Boeing Starliner के बारे में देख लीजिए थोड़ा सा।
ये जो Boeing Starliner स्पेसक्राफ्ट है, रॉकेट से आप इसको लॉन्च करते हो, उसके बाद ये स्पेसक्राफ्ट फर्दर आगे जाता है और ये सात एस्ट्रोनॉट यानी सेवन एस्ट्रोनॉट्स तक अपने अंदर हाउस कर सकता है। और ये रीयूजेबल स्टार एयरक्राफ्ट है, स्टारलाइनर रीयूजेबल है। जैसे स्पेस एक्स के कैप्सूल्स देखते हैं ना हम, जा करके वापस आते हैं, वापस रीयूज कर लेते हैं, स्टारलाइनर भी इसी तरह का है। आप इसको टेन टाइम्स तक यूज़ कर सकते हो, सिक्स मंथ का टर्न अराउंड टाइम इसका है। और 2014 में नासा ने दो कंपनीज के साथ में कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, एक स्पेस एक्स थी और दूसरी ये बोइंग थी, कि हमारे जो एस्ट्रोनॉट हैं वो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक जाएँगे आएँगे और उसके लिए हम इन दो कंपनीज के साथ अग्रीमेंट कर रहे हैं कि आप ही के जो स्पेसक्राफ्ट है हम यूज़ करेंगे। तो स्पेस एक्स ने तो चालू भी कर दिए हैं अपने कैप्सूल्स भेजना रीयूजेबल, और ये जो स्पेसक्राफ्ट है ये अब चालू करेगा बोइंग। ठीक है, सुनीता विलियम्स के बारे में हमने वैसे देख लिया है, बहुत ज़्यादा डिटेल में पूछे जाने के चांसेस कम है। स्टिल विलियम्स ने टोटल 322 डेज स्पेस में ओवरऑल अभी तक अपने दो मिशंस में बिताए हैं। और अगर आप आवर्स की बात करें, 50 आवर्स एंड 40 मिनट इनका टोटल स्पेस वॉक है, यानी अपने स्पेसक्राफ्ट से बाहर इन्होंने स्पेस वॉक किया है। और ये सेकंड हाईएस्ट है बाय अ फीमेल एस्ट्रोनॉट, इनसे ज़्यादा सिर्फ पेगी विटसन ने किया है। पेगी विटसन सबसे ज़्यादा लंबे समय तक स्पेस में रुकने का और स्पेस वॉक करने का रिकॉर्ड किसका है? पेगी विटसन का है। ठीक है, चलेंगे आगे, ग्रैंड प्री स्पोर्ट्स कैटेगरी की तरफ मूव करेंगे। एक ग्रैंड प्री हुआ है जिसमें मैक्स वर्स्टैपन नहीं जीते, कार्लोस सेंस भी नहीं जीते। एक नया नाम आपको देखने को मिलेगा और बहुत लंबे समय के बाद ऐसा कोई अलग से नाम देखने को मिला है। और हम बात कर रहे हैं मायामी ग्रैंड प्री की, फास्ट कार रेसिंग जो होती है ना, so Lando Norris, different name है, पूछा जा सकता है because ऐसा बहुत रेयर होता है। Lando Norris earns first career F one victory, पहली बार इन्होंने फार्मूला वन रेसिंग जीती है। Lando Norris, okay, so he has landed अपनी फर्स्ट विक्ट्री के ऊपर, ओके, एंड किसको हराया? मैक्स वर्स्टैपन को हराया है। सो, मायामी ग्रैंड प्री में Lando Norris जो कि ग्रेट ब्रिटेन कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं एंड मैकलैरन कंपनी को विजिट करते हैं जो ये ड्राइव करते हैं कार, राइट, और इन्होंने हराया मैक्स वर्स्टैपन को। ठीक है, तो Lando Norris नाम अच्छे से, नॉरिस नाम अच्छे से याद रखिएगा, Lando Norris. Miami, which one? Miami, my my, Lando Norris जीत गए, वर्स्टैपन को हरा दिया, ओ माय माय, ओके, ऐसा कुछ याद कर लीजिएगा। चलिए, ये सारे मैंने रिवीजन पॉइंट्स डाल दिए अभी तक जितने भी ग्रैंड प्री 2024 में हुए हैं, सिर्फ एक छोड़ दीजिए ऑस्ट्रेलियन और अब दूसरा मायामी ओपन, बाकी सब मैक्स वर्स्टैपन ने जीते हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन कार्लोस सेंस ने अपने नाम किया था। ऑलराइट, नेक्स्ट न्यूज फटाफट से देखते हैं, and that is Thomas and Uber Cup. Thomas and Uber Cup badminton से रिलेटेड है। थॉमस कप क्या होता है? मेंस टीम इवेंट होता है और Uber Cup women's team event होता है, दोनों बैडमिंटन से एसोसिएटेड होते हैं। यहीं पे चलो, आज तो मैंने क्वेश्चन ही नहीं पूछा ना आपसे। इंडिया ने थॉमस कप पहली बार और लास्ट टाइम कब जीता? ठीक है, राइट डाउन।
अच्छा, तो इस बार का जो थॉमस और उबर कप हुआ, दोनों में चाइना जो कि होस्ट कंट्री भी थी उसने दोनों खिताब अपने नाम कर लिए हैं और इंडोनेशिया को हराया है, right. Thomas and Uber Cup, China secures both men's and women's crowns. Host nation भी था और इन्होंने थॉमस कप में 14 टाइम चैंपियन इंडोनेशिया, इंडोनेशिया सबसे अभी तक का सक्सेसफुल टीम है when it comes to Thomas Cup, उनको उसको हराया है। और उबर कप में इन्होंने अगेन इंडोनेशिया को हराया है एंड चाइना ने अपना सिक्सटीन्थ विमेंस टाइटल लिया है, यानी उबर कप में चाइना अभी तक की सबसे सक्सेसफुल टीम है और थॉमस कप में इंडोनेशिया अभी तक की सबसे सक्सेसफुल टीम है, राइट। और ये कहाँ हुआ? शेंग्यू चाइना के अंदर ये इवेंट हुआ। मेन बैडमिंटन टीम चैंपियनशिप को थॉमस कप कहते हैं, वुमेन बैडमिंटन टीम चैंपियनशिप को उबर कप कहा जाता है। क्लियर है? आप बोलोगे मैम ये तो पढ़ा दिया, वापस क्यों पढ़ा रहे हो? मैं इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि मैंने ऑब्जर्व किया कमेंट्स में कई बच्चों को कंफ्यूजन हो रहा है, right. Grand master, women grand master and female grand master, आज समझिएगा और ढंग से समझिएगा ताकि एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए कि, अ, first women grand master India से कौन है, तो कोनेरू हम्पी नहीं है। लेकिन पूछा जाए first female grand master India से कौन है, तो कोनेरू हम्पी है। आप बोलोगे मैम क्या फर्क है वुमेन और फीमेल में, समझिएगा। चलिए, सो मैंने आपको पढ़ाया था, जिन बच्चों ने नहीं अटेंड किया अभी देख लीजिए कि इंटरनेशनल चेस फेडरेशन जो है, एफ आई डी ई, फीडे जिसे हम कहते हैं, उसने अवार्ड किया grand master title. Women grand master title नहीं है, ये ग्रैंड मास्टर टाइटल है। ग्रैंड मास्टर टाइटल पाने के लिए आपको 2500 की फीडे रैंकिंग, मतलब जो एक स्कोर होता है, रैंकिंग बोल दीजिए, पॉइंट्स होते हैं, वो अचीव करने पड़ते हैं, राइट। वुमेन ग्रैंड मास्टर के लिए 2300 और एक इंटरनेशनल मास्टर्स भी होता है, 2100 अचीव करने पे ही आपका काम चल जाता है। तो ये 2500 वाला जो एलिजिबिलिटी है ये पूरा करने की वजह से ग्रैंड मास्टर का टाइटल, वुमेन का नहीं, ग्रैंड मास्टर का टाइटल मिला इंडियन चेस प्रोडिजी हैं Vaishali Ramesh Babu को। और ग्रैंड मास्टर टाइटल पाने वाली, ग्रैंड मास्टर मेल और फीमेल दोनों को मिल सकता है। वुमेन ग्रैंड मास्टर तो सिर्फ विमेन को मिलेगा ना, और उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी कम होती है। तो ग्रैंड मास्टर सबसे हाईएस्ट टाइटल है, वो मेल फीमेल दोनों को मिल सकता है। इंडिया से टोटल कितनी फीमेल ग्रैंड मास्टर्स बनी है इस वाली, इस स्कोर वाली? 3 बनी है, जिनमें से तीसरी वैशाली प्रज्ञन, अ, रमेश बाबू हैं। ओके, तो पहले तो यहां तक समझिए, आगे आइए। Third Indian female grand master हैं, ये वुमेन ग्रैंड मास्टर नहीं बोल रहे हैं हम, वुमेन ग्रैंड मास्टर ये 2300 पॉइंट्स वाली बात हो जाती, हम 2500 पॉइंट्स वाली बात कर रहे हैं, यानी सबसे उत्कृष्ट वाली बात कर रहे हैं। तो ऐसी फीमेल जो कि ग्रैंड मास्टर बनी हो ग्लोबल लेवल पे, इंडिया से थर्ड Vaishali Ramesh Babu है। इनसे पहले सबसे पहली इंडियन फीमेल जो कि ग्रैंड मास्टर बनी वो कोनेरू हम्पी थी, सेकंड नंबर पे हरिका द्रोणावली थी और तीसरे नंबर पे वैशाली बनी है। यहाँ तक की बात समझ में आई है। और पहला grand master brother sister duo, ये भी दोनों ग्रैंड मास्टर हैं। आ, आ, इनके जो ब्रदर हैं आर प्रज्ञानंदा, वो भी ग्रैंड मास्टर हैं और ये भी ग्रैंड मास्टर हैं। Okay, then eighty fourth Indian grand master भी हैं ये। विमेन ग्रैंड मास्टर कहीं मेंशन नहीं किया मैंने, और अर्जुना अवार्ड विनर भी हैं। अब कंफ्यूजन क्लियर करने के लिए ये स्लाइड देख लीजिए। कुछ prominent Indian chess grand masters की बात करते हैं, male female all included. It requires ELO rating of above 2500 point. Grand master कहलाने के लिए आपको ईएलओ रेटिंग कितनी चाहिए? 2500 की चाहिए। ईएलओ चेस की लैंग्वेज के अंदर एक सर्टन रेटिंग होती है। सबसे पहले ग्रैंड मास्टर इंडिया से 1987 में विश्वनाथन आनंद बने थे, ठीक है। Like I told you, grand master male भी हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकती हैं, राइट। सबसे पहले विश्वनाथन आनंद तमिलनाडु से, फिर बहुत सारे मेल्स बने। अगर हम विमेन की बात करें, तीन ही ग्रैंड मास्टर निकले हैं इंडिया से आज तक फीमेल्स। उनमें पहले कोनेरू हम्पी 2002 में आंध्र प्रदेश से, 2011 में हरिका द्रोणावली अगेन आंध्र प्रदेश से, 2023 में Vaishali Ramesh Babu तमिलनाडु से। यहाँ तक की बात समझ में आई। अब आप लोगों का जो क्वेश्चन आ रहा है, मैम ये सुब्रमण्यन विजय लक्ष्मी कौन है? सुब्ररमन, Vijay Lakshmi Subbaraman, who is she? ये ग्रैंड मास्टर नहीं है, ये वुमेन ग्रैंड मास्टर है। Women grand master requires a minimum ELO rating of 2300. So she is WGM and these females are GMs. आया समझ में? सो, अगर पूछ लिया जाए first Indian women grand master तो कौन हो जाएंगी? विजय लक्ष्मी सुब्रमन, सुब्ररमन हो जाएंगी, ठीक है। इन्होंने 2001 के अंदर women grand master title India से पहली बार ऐसी फीमेल जो विमेन ग्रैंड मास्टर बनी हो, ठीक है। और एक और टाइटल इंटरनेशनल मास्टर भी होता है, विमेन इंटरनेशनल मास्टर। तो पहली इंडियन वुमेन इंटरनेशनल मास्टर जिनकी रेटिंग मैंने आपको बताई थी ना, अ, 2100 ईएलओ रेटिंग से आप इंटरनेशनल मास्टर बन जाते हो। ये 1979 में ही बन गई थी जयश्री खाडिलकर। आ रहा है समझ में? International master is different, women grand master is different and grand master is different. Only 3 female grand masters. So पहली भारतीय महिला ग्रैंड मास्टर कोनेरू हम्पी, पहली women grand master from India तो आपके पास विजय लक्ष्मी आ जाएंगी। क्लियर हो गई पॉइंट? सो अब बढ़ जाएंगे हम रिवीजन क्वेश्चन की तरफ। जल्दी से आंसर करना स्टार्ट कीजिए। पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स और आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट इज और आर करेक्ट। पहली स्टेटमेंट देखते हैं, Sunita Williams will aboard Boeing Starliner spacecraft for her third space flight. अपनी तीसरी स्पेस फ्लाइट पे सुनीता विलियम्स जाएंगी और बोइंग के स्टार लाइनर में जाएंगी, बिल्कुल सही है। She has spend total three twenty days, 322 days in space अपने दो मिशंस के अंदर। Yes, so both are correct. Answer will be C. Next question. Which company is set to launch world's first CNG powered bike named Bruiser 125 CNG? ये जो बाइक है ये कौन सी कंपनी लेकर के आने वाली है? Answer would be Bajaj Auto. A will be correct.
According to Nepal, which treaty establishes its claim over certain territories east of Kali और महाकाली रिवर? नेपाल के क्लेम के हिसाब से कौन सी ट्रीटी है जो उसे अधिकार देती है कि काली के रिवर के जो ईस्ट साइड की नदियां हैं, सॉरी एरिया है, एरिया है वो उसके अधिकार के अंदर आ जाए? What was that treaty? Sugauli, Treaty of Sugauli between British East Indian, uh, India and Nepal. What is the theme of World Asthma Day 2024? विश्व अस्थमा दिवस जो है <coughs> 2024 उसकी theme asthma education empowers. Then who has been appointed as the national ambassador for UNICEF India? UNICEF India की नई नेशनल एम्बेसडर के तौर पे किसे नियुक्त किया गया है? करीना कपूर खान। आप जब आंसर देते हो ना, ऐसे मत लाइव, लाइव चैट में इस तरह से मत लिखा करो, ये C C C C A A A A, वो होल्ड हो जाता है रिमार्क के लिए। ओके, चलिए, and your question of the day, who has been appointed as the president of GSTAT यानी Goods and Services Tax Appellate Tribunal? So ये आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। आज का सेशन यही खत्म करेंगे। कुछ एक मुद्दे डिस्कशन वाले थे, आई रियली होप समझ में आ गया होगा। बाकी कुछ एक सिंपल सी न्यूज़ थी, फैक्चुअल थी, जो आपको दिमाग में डालनी ही है। So with this we are done with the session. अब कल मिलेंगे same time for another session. आज मैंने थॉट ऑफ द डे नहीं डाला है because I am getting late, आपका वीडियो लेट हो जाएगा अपलोड होने में। See you tomorrow, bye bye.